हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Borshi gardening plant में। तो फ्रेंड, अगर आपके पास भी जासवन का पौधा है और बहुत समय हो गया दोस्तों उसमें फूल नहीं आ रहा है, एक बार फूल खिला है उसके बाद उसमें कभी फूल आया ही नहीं, पत्तियां ऐसी पीली हो जा रही है, कली आ तो रही है लेकिन पीली होके झड़ जा रही है। तो दोस्तों gudhal को ग्रो करने का, उसमें बहुत अच्छी तरह से फूल लाने को, उसको डेवलप करने को ऐसा ट्रिक्स और ट्रिक्स आपको बताने वाले हैं जिसको यूज़ करके आप अपने पुराने से पुराने gudhal के पौधे को बहुत अच्छी तरह से ग्रो कर पाएंगे दोस्तों। तो दोस्तों वीडियो में बने रहिए हमारे साथ, हम आपको ऐसा ट्रिक बताने वाले हैं जिनको फॉलो करके आप अपने gudhal के पौधे को बहुत अच्छी तरह से ग्रो और डेवलप करके उसमें बहुत सारे फूल ला सकते हैं दोस्तों। उससे पहले अगर, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा दोस्तों, ऐसी नए नए अपडेट पाने के लिए। तो फ्रेंड आप देख सकते हैं हमारे पास ये वाइट कलर का gudhal है दोस्तों, जो कि हमने छः महीने पहले लगाया हुआ था। दोस्तों इसको लगाते समय इसमें दो तीन फूल आया, उसके बाद इसमें बिल्कुल भी फूल आया ही नहीं दोस्तों। ये पौधा वैसी का वैसी पड़ा हुआ है। आज हम आपको इसमें ऐसा ट्रिक करके दिखाने वाले हैं, ऐसा खाद बताने वाले हैं जिस खाद को डाल के आप इसमें भरपूर फूल ला सकते हैं। वो खाद आपको नॉर्मली कहीं भी अपने घर में उसको बना सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों चलिए बात कर लेते हैं इसमें कौन सा खाद डालें। दोस्तों आप देख सकते हैं इसमें हम क्या-क्या यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों ये देखिए, ये है गोबर का खाद और मिट्टी का मिक्स किया हुआ। आप गोबर खाद भी ले सकते हैं दोस्तों। दोस्तों ये देखिए, ये नारियल का ऊपर का जो छिलका रहता है उसको हम इसमें मिक्स कर देंगे। ये देखिए आप देख सकते हैं दोस्तों, नारियल का ऊपर का जो छिलका रहता है और गोबर का खाद और मिट्टी को। दोस्तों ये देखिए, ये है मेन, इसको सुपर फास्फेट बोलते हैं, जो कि नॉर्मली आपको कहीं भी दुकानों में मिल जाएगी। दोस्तों ये सबको मिक्स करके आज हम आपको ऐसा ट्रिक बताने वाले हैं जिसमें gudhal के पौधे को बहुत अच्छी तरह से, बहुत आसानी से आप फूल ला सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले क्या करें, अगर आपका gudhal का पौधा आप ज़मीन में लगाए हैं या फिर गमले में लगाए हैं तो उसकी सबसे पहले जो मिट्टी होती है उसको हम चारों तरफ से ऐसे फोड़ लेंगे। उससे होता क्या है दोस्तों कि बहुत दिन तक इसको रखते रखते ये जो मिट्टियां हैं ये एकदम जाम हो जाती है, तो जो पानी वानी खाद वाद अपन डालते हैं ये जड़ में नहीं पहुंच पाती, जिसके वजह से भी पौधों का ग्रोथ जो है दोस्तों एकदम रुक जाता है। दोस्तों मिट्टी को बहुत अच्छी तरह से फोड़ने के बाद ये देखिए आप देख सकते हैं दोस्तों, ये कड़ी कड़ी जो मिट्टी है इसको हम बहुत अच्छी तरह से फोड़ लेंगे। मिट्टियों को अच्छी तरह से फोड़ने के बाद हम इस खाद में से थोड़ा-थोड़ा लेके दोस्तों तीनों को ऐसे मिक्स कर लेंगे।
ध्यान रहे दोस्तों, इस खाद को ज़्यादा मात्रा में ना डालें। ये देखिए, तीनों में से मिक्स करके तीनों को जड़ से थोड़ा सा साइड में ऐसे डाल के ऊपर से थोड़ा सा गोबर का खाद और छींट दें दोस्तों। दोस्तों ये खाद को ऐसे डालें कि जड़ में ना रहे, जड़ से थोड़ा सा साइड में इसको डालें दोस्तों। और डालने के तुरंत बाद पानी ना डालें, इसको कम से कम तीन चार दिन सेट होने दें। दोस्तों इसमें आप पानी नहीं भी डालेंगे तो ये पौधा अपने आप उसको ऑब्जॉर्ब कर लेगा दोस्तों। दोस्तों आपको बता दें कि ये gudhal येलो कलर का है, जिसमें बहुत अच्छे फूल आते थे शुरू में, लेकिन अभी उसमें नहीं आते। हमने ये खाद डाला है, उसके बाद देखते हैं दोस्तों क्या इसमें सही में फूल आते हैं। तो दोस्तों पंद्रह दिनों के बाद हम देखते हैं कि हमारे gudhal में बहुत अच्छी तरह से ग्रोथ हो गया है। आप देख सकते हैं दोस्तों कि इसमें भर भर के कलियां आई हुई हैं और हमारा gudhal भी खिला हुआ है। दोस्तों आप देख सकते हैं हमने जो खाद डाला हुआ है वो बहुत ही ज़्यादा असरदार हुआ है दोस्तों। पूरा पौधा है बहुत अच्छी तरह से ग्रो कर लिया है, बहुत अच्छी तरह से ग्रोथ हो गई है इसकी। दोस्तों अगर आपके घर में भी कोई भी फूल वाले पौधे हैं, gudhal के पौधे हैं, वो ग्रो नहीं कर रहे हैं तो आप ये ट्रिक ज़रूर अपनाइए दोस्तों। आपके पुराने से पुराने gudhal के पौधे में बहुत अच्छी तरह से फ्लावरिंग होगी, gudhal पूरा बारह महीना खिलते रहेगा दोस्तों। दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल Borshi gadning plants को सब्सक्राइब जरूर कर दें ऐसे नए नए टिप्स और ट्रिक्स के लिए।